हाथियों के बारे में रोचक तत्थे वाले हमारे इस वीडियो में आपका स्वागत है यदि आप यहां नए हैं तो हमारे नवीनतम वीडियो से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब बटन और नोटिफिकेशन बेल आइकन को अवश्य दबाएं हाथियों के दुनिया की इस रोमांचकारी यात्रा में आपका स्वागत है इस एपिसोड में हम इन इंक्रेडिबल प्रानियों के बारे में आकर्शक तत्यों को उजागर करेंगे उनकी प्रभावशाली बुद्धिमत्ता और भावनात्मत गहराई से लेकर उनके पारिस्थितिकी तंत्र को आकार देने में उनकी महत्वपोल भूमिका तक सब चीजों पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में हम उनकी जटिल सामाजिक संरचना के बारे में जानेंगे उनके विशाल आकार, चपलता और अद्वितिय संचार विधियों के बारे में जानेंगे आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना तथा नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आप हमारे आगे आने वाले वीडियों को सबसे पहले देख सके चलिए, अब शुरू करते हैं फैक्ट नमबर एक, क्या आप जानते हैं कि हाथी उनकुछ जानवरों में से एक हैं जो आत्म जागरूख हैं? वास्तव में, वे एक मातर ऐसे जानवर हैं जो खुद को दरपण में पहचान सकते हैं इसका मतलब ये है कि उनमें व्यक्तित्व की भावना है और वे अपने अस्तित्व के प्रती जागरूख हैं वज्ज्यानिकों ने ऐसे प्रयोग किये हैं जहां वे एक हाथी के मातर पर एक निशान लगाते हैं और फिर उनहें एक दरपण दिखाते हैं फिर हाथी अपने माथे पर निशान को छुएगा, जो दर्शाता है कि वे खुद को दरपण में पहचानते हैं स्वयम को पहचानने की यह क्षमता न केवल आकरशक है, बल्कि यह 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 भी दर्शाती है कि हाथियों में उच्चिस्तर की बुद्धी होती है फैक्ट नमबर दो, हाथी अपनी अविश्वसनिय याददाश्ट के लिए जाने जाते हैं वे अन्य हाथियों को याद कर सकते हैं जिनसे वे मिले हैं, भले ही उन्हें आखरी बार देखे हुए कई साल हो गए हो वे विशिष्ट स्थानों, जैसे पानी के सोसर्स को भी याद रख सकते हैं और साल दर साल उनके पास लोटा सकते हैं ये प्रभाफशाली स्मृती ही एक कारण है कि हाथी इतने महान समस्या समाधान करता होते हैं वे पहले सामने आई समस्याओं के समाधान को याद रख सकते हैं और उन्हें नई स्थितियों में लागू कर सकते हैं इस तरह के और वीडियो देखने के लिए नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूले फैक्ट नंबर तीन हाथी सामाजिक प्राणी है और समूहों में रहते हैं जिन्हें जुन्ट कहा जाता है इन जुन्डों का नेतरित्व आमत और पर एक मुख्य हथिनी द्वारा किया जाता है जो समूह की सबसे बुजूर्ग और सबसे अलुभवी महिला हाथी होती है अबल भावना होती है और वे जरूरत के समय एक दूसरे की मदद करते हैं उदाहरण के लिए यदि एक शिशु हाथी खत्रे में होता है तो जुन्ट के अन्य हाथी उसे बचाने के लिए आगे आते हैं फैक्ट नंबर चार हाथी पृत्वी पर सबसे बड़े जानवर है वैस काफ्री की हाथियों का वजन 6000 किलोग्राम तक हो सकता है और उनकी उचाई 4 मीटर तक हो सकती है अपने आकार के बावजूद हाथी आश्चर्य जनक रूप से फूर्तीले होते हैं और 25 मील प्रती घंटे की ओसत से दोड़ सकते हैं उनमें गंद की भी अद्भुत्ख शमता होती है और वे 12 मील दूर से पानी के स्रोतों का पता लगा सकते हैं यदि आप इस वीडियो का आनंद ले रहे हैं तो लाइक बटन दबाना सुनिश्चित करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें फैक्ट नमबर पाँच हाथी बहुत भावुग जानवर होते हैं और खुशी, प्यार, दुख और यहां तक की सहानुभूती सहित भावनाओं की एक विस्तरित श्रिंकला प्रदर्शित करने के लिए जाने जाते हैं उन्हें अन्य हाथियों की मौत पर शोप मनाते हुए देखा गया है और वे अक्सर मृत हाथी के शव के साथ कई दिनों तक रहते हैं वे मनुश्यों सहित अन्य जानवरों के प्रती भी सहानुभूती दिखाते हैं संकट में इंसानों की मदद के लिए हाथियों के आने के कई किस्से हैं जैसे की एक पल्टी हुई कार को उठाने में मदद करना फैक्ट नंबर च्छे हाथी शाकहारी होते हैं और एक दिन में 300 पाउंड तक भोजन खा सकते हैं उनके आहार में मुख्य रूप से घास, पत्तिया, छाल और फल शामिल होते हैं वे भोजन उठाने के लिए अपनी लंबी सून का उप्योग करते हैं और फिर उसे अपने मूँव में स्थानांतरित करते हैं दिल्चस्प बात यह है कि हाथियों के पूरे जीवनकाल में दातों के चार सेट होते हैं जिन में से प्रत्येक सेट लगभग 10 वर्षों तक रहता है जब उनके दातों का आखरी सेट खराब हो जाता है तो वे अपना भोजन ठीक से चबा नहीं पाते हैं और अंततर भूप से मर जाते हैं इस तरह के और वीडियो देखने के लिए नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूले फैक्ट नमबर साथ हाथियों का एक दूसरे से संबाद करने का एक अनोखा तरीका होता है वे अपने जुन्ड के सदस्यों के साथ संबाद करने के लिए तुरही गरगराहट और घुरगुराहट सहत विभिन प्रकार की ध्वनियों का उप्योग करते हैं ये ध्वनिया हाथि के स्वर रज्जुओ द्वारा उत्पन होती है और मीलो दूर से सुनी जा सकती है स्वरों के अलावा हाथि संबाद करने के लिए शारीरिक भाषा का भी उप्योग करते हैं उदाहरण के लिए वे आक्रामक्ता के संकेत के रूप में अपने कान फढ़ फढ़ाएंगे या अपनी सून्ड उठाएंगे फैक्ट नमबर आठ हाथी उनकुछ जानवरों में से एक है जो विभिन भाषाओं को पहचान सकते हैं कैन्या में किये गए एक अध्यन में हाथी दो अलग-अलग जनजातियों की भाषाओं के बीच अंतर करने में सक्षम थे जब उन्होंने एक ऐसी जनजाती की भाषा सुनी जो हाथियों का शिकार करने के लिए जानी जाती थी तो वे डर गए और भाग गए जबकि जब उन्होंने एक ऐसी जनजाती की भाषा सुनी जो उनका शिकार नहीं करती थी तो वे शान्त हो गए यदि आप इस वीडियो का आनन ले रहे हैं तो लाइक बटन दबाना सुनिश्चित करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें फैक्ट नमबर 9 हाथियों के पास खुद को ठंडा करने का एक अनोखा तरीका होता है वे अपने बड़े कानों को रेडियेटर के रूप में उप्योग करते हैं अपने कानों में वाहिकाओं के माध्यम से बहने वाले रक्त को ठंडा करने के लिए उन्हें आगे और पीछे फढ़ फढ़ाते हैं यही कारण है कि आप अक्सर हाथियों को अपने कान फढ़ फढ़ाते हुए देखते हैं खास कर गर्म दिनों में इसके अलावा वे अपनी त्वचा को ठंड़क देने और धूप से बचाने के लिए मिट्टी के स्नान का भी उप्योग करते हैं फैक्ट नंबर दस हाथियों का अपने पर्यावरण से एक विशेश संबंध होता है वे अन्य जानवरों के लिए आवास बनाकर और बनाये रखकर उनके पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को बनाये रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं उदाहरण के लिए वे शाखाओं को तोड़कर और वनसपती को रौंद कर जंगल में रास्ते बनाते हैं जिससे अन्य जानवरों को जंगल में आसानी से आने जाने की सुविधा मिलती हैं वे फल खाकर और फिर अपने मल में बीज उत्सजित करके बीजों को फैलाने में भी मदद करते हैं फैक्ट नंबर ग्यारा हाथियों की एक जटिल सामाजिक संद्रचना होती है जो मनुश्यों के समान होती है वे एक दूसरे के साथ घनिष्ट संबंद बनाते हैं और यहां तक कि अपने साथियों की मृत्यू पर शोग भी मनाते हैं विशेश रूप से मादा हाथी अपने मजबूत सामाजिक बंधनों के लिए जानी जाती है वे अकसर अपने पूरे जीवन भर एक साथ रहेंगे और एक दूसरे को अपने बच्चों के पालन पोशन में मदद करेंगे दूसरी ओर नर हाथी अधिक अकेले रहते हैं इस तरह के और वीडियो देखने के लिए नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूले फैक्ट नंबर बारा हाथियों की सुनने की क्षमता अविश्वस्निय होती है वे उन ध्वनियों का पता लगा सकते हैं जो मनुश्यों के सुनने के लिए बहुत कम या बहुत ऊची है और यहां तक की जमीन में कमपन के माध्यम से एक दूसरे के साथ संबाद भी कर सकते हैं सुनने की यह भावना हाथियों के लिए आवश्यक है क्योंकि यह उन्हें लंबी दूरी तक संचार करने और संभावित खत्रों का पता लगाने की अनुमती देती है वास्तव में हाथी छे मील दूर से शिकारियों की आवाज का पता लगा सकते हैं फैक्ट नंबर तेरा हाथी खुशी, दुख, क्रोध और भय सहित कई प्रकार की भावनाओं का अनुभव करने में सक्षम होते हैं उन्हें मनुश्यों के समान भावनाओं को प्रदर्शित करते हुए देखा गया है जैसे लंबे समय से खोए हुए साथी के साथ फिर से मिलने पर खुशी या उनके जुन्ट के किसी सदस्य के मरने पर दुख इसके अलावा हाथियों को तनाव या परेशानी के समय एक दूसरे को साथवना देते हुए भी देखा गया है फैक्ट नंबर 14 हाथी कुशल तैराक होते हैं और बड़े जलाशियों को आसानी से पार कर सकते हैं वे अपनी सून्ट को स्नोकल के रूप में उप्योग करते हैं और बिना थके घंटों तक तैर सकते हैं यदि आप इस वीडियो का आनंद ले रहे हैं तो लाइक बटन दबा दे और इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें फैक्ट नंबर पंदरा हाथी अविश्वसनिय रूप से बुद्धिमान जानवर है और उन्हें मनुष्यों द्वारा कई प्रकार के कार्य करने के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता है एशिया में हाथीयों का उप्योग लौगंग उद्योग में सद्यों से किया जाता रहा है जहां उनका उप्योग जंगल से भारी लौग को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है उन्हें सिकर्स और अन्य मनोरंजन शो में प्रदर्शन करने के लिए भी प्रशिक्षित किया जाता है हाला कि हाल के वर्षो में मनोरंजन के लिए हाथियों के उप्योग को समाप्त करने के लिए आंदोलन बढ़ रहा है क्योंकि इसे क्रूर और अमानविय माना जाता है फैक्ट नंबर सोला हाथी अत्यधिक बुद्धिमान होते हैं और उनमें समस्या सुझाने की अविश्वस्निय क्षमता होती है एक अध्यान में शोतकर्ताओं ने हाथियों के सामने एक समस्या रखी एक ऐसे बक्से से भोजन कैसे निकाला जाए जो हिलाने में बहुत भारी था हाथियों को तुरंत पता चल गया कि वे बक्से को धक्का देने और अंदर भोजन तक पहुचने के लिए लाकियों का उप्योग कर सकते हैं इससे भी अधिक प्रभावशाली बात यह है कि एक वर्ष बीच जाने के बाद भी उन्हें समस्या का समाधान याद रहा फैक्ट नंबर सत्रा हाथियों का अपने दातों से एक विशेश रिष्टा होता है उनके दात वास्तव में 8 फीट तक लंबे हो सकते हैं और उनका वजन 100 पाउंड तक हो सकता है दातों का उप्योग विभिन उद्देशियों के लिए किया जाता है जैसे जड़ो और पानी की खोज करना, शिकारियों के खिलाफ खुद का बचाव करना और अपने जुन्ट के भीतर प्रभुत्व के लिए लड़ना दुर्भागे से अवैध हाथी दांत व्यापार में दातों को भी अत्यधित महत्व दिया जाता है जिसके कारण हाथियों की आबादी में उलिक में गिरावट आई है यदि आप इस वीडियो का आनंद ले रहे हैं तो लाइक बटन दबा दे और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें फैक्ट नंबर अठारा हाथियों के पास एक दूसरे के साथ संबाद करने का एक अनोखा तरीका होता है जो मनुष्यों को सुनाई नहीं देता है वे लंबी दूरी तक संचार करने के लिए कम फ्रीक्वेंसी वाली ध्वनियों का उप्योग करते हैं जिन्हें इंफ्रसाउंड के रूप में जाना जाता है ये ध्वनिया इतनी धीमी होती है कि ये शिकारियों या मनुष्यों द्वारा पहचाने बिना 6 मील तक यात्रा कर सकती है इसके अलावा हाथी तूफान और भूकम का पता लगाने के लिए इंफ्रसाउंड का भी उप्योग करते हैं जो उन्हें खत्रे के आने से पहले ही बचाव की कार्रवाई करने की अनुमती देता है फैक्ट नंबर 19 हाथी अन्य जानवरों के प्रती परुपकारी व्यवाहार प्रदर्शित करने में सक्षम होते हैं एक मामले में केन्या में हाथीयों का एक जुन्ट संकट ग्रस्त औरिक्स म्रिगों के एक समूँ के पास आया जो कीचण भरे जलाशय में फसे हुए थे क्योंकि वे मनुश्यों सहित संकट में फसे अन्य जानवरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं इस तरह के और वीडियो देखने के लिए नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूले फैक्ट नंबर बीस हाथियों का उनके पर्यावरन पर गहरा प्रभाव पड़ता है जैसे ही वे जंगल में आगे बढ़ते हैं वे साफ जगहें और रास्ते बनाते हैं जो सूरज की रोष्णी को जंगल की जमीन तक पहुँचने देते हैं यह नई वनस्पती के विकास को बढ़ावा देता है जो अन्य जानवरों के लिए भोजन और आश्रय प्रदान करता है इसके अलावा हाथी कुछ पौधों की प्रजातियों के विकास को नियंतरित करके उनके पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को बनाए रखने में भी मदद करते हैं हाथियों के बिना उनके आवासों में भारी बदलाव आएगा जिसका उनके पूरे पारिस्थिति की तंत्र पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है ये थे हाथियों के बारे में 20 दिल्चस्प तथ्य तथ्यों पर आधारित हमारा वीडियो यही पर समाप्त होता है हमें आशा है कि आपने इन अविश्वस्निय जानवरों के बारे में कुछ नया सीखा होगा यदि आपने इस वीडियो का आनन लिया है तो हमारे नवीमतम वीडियो के साथ अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब बटन और नोटिफिकेशन आइकन को अवश्य दबाएं और यदि आपके पास हाथियों के बारे में कोई अन्य रोचक तथ्य है तो हमें नीचे टिपनी में बताएं अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट factover.com को विजीट करें को विए बारे में आपके लिए सब्सक्राइब बारे में पास्ताइब प्राइब साथियों को विए जानकारी करें